Charge sheet तो बन गया है, तकरीबन 400 के करीब करीब लोगों का नाम जो है Charge sheet में शामिल हुआ है। आपको क्या लग रहा है कि जिन लोगों के नाम हैं वाकई वो काती हैं? लेकिन कई महीने गुजर चुके हैं, कई ऐसे घर हैं जिनमें एक ही मर्द है जो कमाने वाला है, वो अरेस्ट हुआ है, उनकी रोज़गार का मसला हुआ है। ऐसे फैमिलीज़ के लिए आप कुछ कर रहे हैं? क्योंकि आप एमएलए हैं, भले आपका घर जला है, वाकई एक बहुत बड़ा नुकसान है, एक बड़ी चीज़ है, लेकिन ऐसे घर हैं जिनके चूल्हे बंद हो गए हैं, ऐसे लोगों के लिए आप एज ए एमएलए क्या कर रहे हैं? क्या दुश्मनी थी आपकी? आपके साथ काम कर रहे हैं, इतनी दुश्मनी थी कि आपके घर जलाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, ऐसी क्या दुश्मनी है? तो ये पूरे मामले में चूँकि इसमें बहुत सारे लोग पकड़े गए हैं, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो बिल्कुल बेकसूर हैं। मॉब को कंट्रोल करने के लिए कुछ सोशल वर्कर आ गए थे, वो भी वीडियो में आ गए हैं और वैसे लोग भी गिरफ्तार हुए हैं। इस पर एज ए एमएलए, क्योंकि आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, आपके लोग हैं, आप इस पर क्या तवज्जो कर रहे हैं, क्या स्टेप ले रहे हैं? एक लोकल इंसिडेंट है, लोकल पार्टी के लोग साजिश कर रहे हैं या कुछ लोकल मामला है, इसको ये यूएपीए लगाना कहाँ तक सही लगता है आपको? बेंगलुरु तशद्दुद मामले में आखिरकार क्राइम ब्रांच ने Charge sheet दाखिल कर दिया है। Charge sheet में तकरीबन 400 से ज़ायद लोगों का नाम शामिल है। इस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त akhanda srinivas murthy हैं। लेकिन आ, सवाल पूछने से पहले ये वाज़े कर देना चाहता हूँ कि इस आ, मामले में जो है दो Charge sheet बनने वाले हैं। पहला जो Charge sheet बना है वो सीसीबी की तरफ से बना है और दूसरा जो akhanda srinivas murthy का घर जलाया गया था वो Charge sheet बनाया गया है, जबकि दूसरा Charge sheet जो है वो पुलिस स्टेशन जो जलाया गया था उस पुलिस स्टेशन के लिए अलग से Charge sheet बन रहा है और वो मामला एनआईए देख रही है। सब बताएं, Charge sheet तो बन गया है, तकरीबन 400 के करीब करीब लोगों का नाम जो है Charge sheet में शामिल हुआ है। आपको क्या लग रहा है कि जिन लोगों के नाम हैं वाकई वो काती हैं?
Charge sheet बन को है, Charge sheet में वो टीवी फुटेज है ना, वीडियो को वीडियो में देखो कौन है इंसिडेंट कर को है, वो गलत है। इंसिडेंट कर को है ना, उसे अरेस्ट करना, कौन नहीं करया वो इनोसेंट को छोड़ना। ये Charge sheet में पुलिस अरेस्ट कर को है, कौन अपरा घर गलत नहीं करया, गलत है, कौन कर को उसे अरेस्ट करना।
सर, Charge sheet जब आई है उसमें ये क्लियर किया गया है कि इसमें कहीं ना कहीं CONGRESS के लीडरों का हाथ था, उसमें कॉरपोरेटर्स का नाम भी आया है, आप ही के कॉरपोरेटर जो आपके अंडर में आते हैं, यानी कि आपके कॉन्स्टिट्यूंसी में आते हैं, संपत राज का और जाकिर का नाम उसमें शामिल है। तो आपको क्या लग रहा है कि वाकई ये लोग शामिल होंगे उसमें या फिर कहीं सियासी साजिश है या BJP की कोई चाल है, या ऐसा लग रहा है आपको?
देख भाई, हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी में हमें सभी बाएं बाएं तरफ से जा रहा है, कारपोरेटर रंदे, पार्टी का लीडर रंदे, ये कॉमन मैन रंदे, हम सभी मिलको साथ मिलको काम करने का उससे हम काम कर रहा है कॉन्स्टिट्यूंसी में।
ऐसा आदमी आज कल पेपर और टीवी देखो, मुझे शक होगा, ऐसा आदमी भी है, साथ रखो ऐसा कर रहा है ना, बहुत दुख होगा।
नहीं सर, क्या दुश्मनी थी आपकी? आपके साथ काम कर रहे हैं, इतनी दुश्मनी थी कि आपके घर जलाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, ऐसी क्या दुश्मनी है?
मेरे पास क्या दुश्मनी भी नहीं, क्या भी नहीं, हम सभी साथ मिलकर काम कर रहा है। कहीं को ऐसा करे मैं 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 क्या कर कोई उसे, क्या दुश्मनी है मेरे साथ, सामने साथ है, क्या भी दुश्मनी नहीं उसका साथ, सभी मिलकर मेरे साथ काम कर रहा है। वही से दुश्मनी रहे तो हमारा पार्टी लीडर है डी, Dk Shivkumar जी है और Siddharamaiah साहब है, जमीर भाई, उसका पास जाकर बात करना। ये आपको एक हमारा घर जलाने का वास्ते और पुलिस स्टेशन जलाने का और पूरा गाड़ियाँ पूरा जलाने का और हमारा आजू बाजू घर वाला का मुनेगौड़ा घर वो और आजू बाजू हमारा बाइक का घर वो सभी हमारा ऑफिस तोड़ने का सभी ये गलत है। कौन करे तभी उसे कल्पिट कल्पिट को पनिशमेंट दें।
सर देखिए, ये तीन मामले हैं। सबसे पहला नवीन का जो पोस्ट था वो सबसे बड़ा एक इंसिडेंट है, उसके बाद आपका घर जला गया और तीसरा इंसिडेंट पुलिस स्टेशन जला गया। तो ये पूरे मामले में चूँकि इसमें बहुत सारे लोग पकड़े गए हैं, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो बिल्कुल बेकसूर हैं। उस वक्त आपने देखा होगा कि आ, मंदिर बचाने के लिए एक चैन बनाई गई थी, ऐसे लोग भी हैं जो बचाए थे लेकिन वीडियो में आ गए हैं, और मॉब को कंट्रोल करने के लिए कुछ सोशल वर्कर आ गए थे, वो भी वीडियो में आ गए हैं और वैसे लोग भी गिरफ्तार हुए हैं। इस पर एज ए एमएलए, क्योंकि आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, आपके लोग हैं, आप इस पर क्या तवज्जो कर रहे हैं, क्या स्टेप ले रहे हैं?
कौन, मैं इंस्पेक्टर पुलिस वालों को बात कर कोई कौन इसमें इनोसेंट है, देखो देखो आपका वीडियो में नहीं रहे तो छोड़ो कर बोल के, अब कौन करे कर को है उसे पनिशमेंट दो कर बोल के भाई।
ये जो कानून लगाया गया है, यूएपीए जो एक्ट लगाया गया है, आपको लगता है, देखिए एक लोकल इंसिडेंट है, लोकल पार्टी के लोग साजिश कर रहे हैं या कुछ लोकल मामला है, इसको ये यूएपीए लगाना कहाँ तक सही लगता है आपको? क्योंकि ये यूएपीए जो है वो एक्सेल मुल्क के ख़िलाफ़ जो एक्टिविटीज़ होती है उसके लिए लगाया जाता है, तो आपको क्या लगता है यूएपीए सही है?
नहीं, वो हम ना वो सभी बोलने को नहीं होता, कहीं को तो पुलिस वाला क्या है उसे उसे मालूम है, पुलिस वाला को मालूम क्या कर कोई उसे उसे पूछना पुलिस वाला को। तुम्हें
सर, लेकिन अभी आपके कॉन्स्टिट्यूंसी से तकरीबन 400 से ज़ायद लोग गिरफ़्तार हुए हैं जिन पर मुकदमा चल रहे हैं, लेकिन लोगों का यही कहना है कि 50% से ज़्यादा बेकसूर हैं। पुलिस कह रही है कि हम बेकसूरों को गिरफ़्तार नहीं करे हैं, अगर कोई गिरफ़्तार करे भी हैं तो उन्हें रिहा कर देंगे, ये कमिश्नर का भी बयान था। लेकिन कई महीने गुजर चुके हैं, कई ऐसे घर हैं जिनमें एक ही मर्द है जो कमाने वाला है, वो अरेस्ट हुआ है, उनकी रोज़गार का मसला हुआ है। ऐसे फैमिलीज़ के लिए आप कुछ कर रहे हैं? क्योंकि आप एमएलए हैं, भले आपका घर जला है, वाकई एक बहुत बड़ा नुकसान है, एक बड़ी चीज़ है, लेकिन ऐसे घर हैं जिनके चूल्हे बंद हो गए हैं, ऐसे लोगों के लिए आप एज ए एमएलए क्या कर रहे हैं?
मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर मैं जा रहा हूँ, इंस्पेक्शन कर रहा हूँ, घर को किसे तकलीफ है कौन इनोसेंट्स है वो आदमी को बात कर को जरा हेल्प करने को कोशिश करेंगे।
सर ये दो एफआईआर बनाने का क्या मसला है सर? चूँकि पूरा इंसिडेंट एक है, पोस्ट के बाद में जो इंसिडेंट होता उसका रिएक्शन जो है इस तरह से ये हुआ था। अलग अलग एफआईआर बनाने की क्या वजह हो सकती है? इस पर आपका कोई डिस्कशन हुआ है? पुलिस के साथ कुछ बातचीत हुई है?
नहीं, हमें कब किसका पास भी डिस्कशन नहीं होगा, वो पुलिस वालों को पूछना आपको ही कोई ऐसा कर को है कर को, हमने क्या भी मालूम नहीं उस तरफ से।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे akhanda srinivas murthy। इनका कहना है कि भले ही ये साला सारा इंसिडेंट जो है हुआ है, लेकिन इनके कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों की मदद की ये कोशिश कर रहे हैं। जो भी लोग इसमें बेकसूर गिरफ्तार हुए हैं वो अपने तरीक अपने तरीके से जो है इनकी मदद करने के लिए इलाके का दौरा भी कर रहे हैं। कैमरा पर्सन समीर के साथ SHAHID KHAZI, बेंगलुरु।